कि दूस्तों आज हम देखेंगे 25 फीट का अउस प्लानिंग 20 फीट है और 25 फीट है अगर दोस्तों आपको भी कोई अलग तरह किसे अउस का प्लानिंग करवाना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो ताकि हम आपको जो रिक्वाइल्मेंट है उसी हिसाफ के अउस प्लानिंग बनाके देश सबींगे तो दोस्तों आपको इसमें फर्स्ट प्लोट भी साइट करना है तो यह भी हो सकता है कि अगर फ्रस्ट प्लोट एक दो बेड्रों साइट करना है जोस्तों आपको उपर की तरफ जाना है तो यहां पर के साइट जा सब्सक्राइब दोस्तों यहां एंटर में यह कोमन टोलेट भी आहुआ है जिसका जो साइज है 5 feet by 5 feet 9 inch यानि कि यह वाल से लेकर यहां तक 5 feet है और यह वाल से लेकर यहां तक 5 feet 9 inch है और common toilet को यहां पर ventilation के सेट किया हुआ है दोस्तो अगर हम आगे देखेंगे तो यह house planning में यहां पर यह पूरा living room दिया हुआ है और सामने यहां पर kitchen है दोस्तो यहां पर living room के बात करेंगे जिसका size है normal 10 by 13 feet यानि कि यह वाल से लेकर यह यहां तक 10 feet है और यह वाल से लेकर यहां तक 13 feet है दोस्तो लिए लेकर यहां पर toilet भी दिया हुआ है इंसाइड अगर आपको यहां पर store room वागेरे convert करना है तो यह चीज possible है दोस्तो यहां पर toilet का size है 4 feet 7.5 feet 9 inch यानि कि यह वाल से लेकर 4 feet 7.5 feet 9 inch यानि कि यह वाल से लेकर यहां तक 5 feet 9 inch है दोस्तो अभी हम पुजा room की बात करेंगे जो पुजा room का size है 5 feet by 4 feet यानि कि यह वाल से लेकर यहां तक 5 feet है और यहां से लेकर यहां तक 4 feet है दोस्तो अभी हम kitchen का बात करेंगे तो यहां पर entrance के सामने पुरा kitchen है 10 feet by 12 feet का यानि कि यह wall से लेकर यहां तक 10 feet है और यहां से लेकर यहां तक 12 feet है अगर दोस्तो आपको kitchen यहां पर थोड़ा बहुत कर बढ़ा करना है तो यह wall यहां पर इस एड कर सकते हो और kitchen बढ़ा हो सकता है तो दोस्तो यही चीटा 20 feet by 25 feet का house planning में अगर आपको भी कोई अलग तरीके से house planning करवान है तो आप comment section में comment कर सकते हो या तो फिर यह जो मेरा WhatsApp न मेरे वहां पर भी comment कर सकते हो ताकि हम आपके लिए जो आपका requirement है उससे अब से house planning बना सके है Thank you for watching my video ими अबस्तों कर दो